हाय एवरीवन, स्वागत है आपका rs creation study channel में। तो आज हम लोग जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं Meg04 का, जो कि है ब्लॉक सेकंड से यूनिट फर्स्ट का टॉपिक, जिसका टाइटल है three periods the making of English. तो इसमें हम लोग डिस्कस कर रहे हैं इंग्लिश लैंग्वेज की हिस्ट्री और इंग्लिश लैंग्वेज बनी कैसे है और उसके जो मेन तीन पीरियड्स हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनको बारी बारी से डिस्कस करेंगे। तो जो फर्स्ट है वो है Old English period, सेकंड है Middle English period, थर्ड है Modern English period. तो ये जो Old English period है इसको मैं जो मेरी प्रीवियस वीडियो थी उसमें डिस्कस कर चुकी हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसको जा कर के पहले देख लीजिए। अब हम लोग जो आज की वीडियो है उसमें Middle English period को डिस्कस करेंगे, जो कि 1100 से लेकर के 1500 सेंचुरी तक चला था। तो Middle English period की शुरुआत होती है नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट से 1066 एडी से। तो इसमें क्या होता है, जो विलियम द कॉन्करर थे, ड्यूक ऑफ नॉर्मैंडी, जो नॉर्मैंडी है वो फ्रांस में एक जगह का नाम है। तो ये जो ड्यूक थे इन्होंने इंग्लैंड का जो किंग था हैरोल्ड गॉडविंसन उसको हराया द बैटल ऑफ हेस्टिंग्स में, और इसमें उन्होंने, ये जो विलियम था इन्होंने इंग्लैंड को जीत लिया था। तो विलियम ने जैसे ही इंग्लैंड को जीत लिया तभी से ही जो Middle English period है उसकी शुरुआत हो जाती है। और ये जो Middle English period है इसको हम Anglo Norman पीरियड के नाम से भी जानते हैं। तो अब क्या होता है कि अब फ्रांस जो है इंग्लैंड के ऊपर शासन कर रहा है एक तरीके से, क्योंकि विलियम जो था ये फ्रांस का था, तो ये जो था इंग्लैंड के ऊपर शासन कर रहा था। तो अब क्या होता है, जो एंटायर इंग्लिश नोबिलिटी होती है was replaced by French aristocracy. मतलब जो बड़े-बड़े पदों पर इंग्लिश लोग बैठे हुए थे उनको जो है हटा दिया जाता है, और जो फ्रेंच के लोग हैं, जो मतलब अब फ्रेंच वहाँ पर राज कर रहे थे ना फ्रेंच लोग, तो वो लोग बड़े-बड़े पदों पर बैठते हैं। और इसके कारण क्या होता है कि French become the official language, जो फ्रेंच है वो इंग्लैंड में ऑफिशियल लैंग्वेज बना दी जाती है। कोर्ट की लैंग्वेज, स्कूल की लैंग्वेज, हर जगह जो है फ्रेंच पढ़ाई जाने लगती है, फ्रेंच का यूज़ किया जाने लगता है। और जो फ्रेंच है वो लैंग्वेज ऑफ अपर क्लास भी बन जाती है, अपर क्लास के लोग भी फ्रेंच में ही बोलते हैं। लेकिन जो मिडिल क्लास और लोअर क्लास के लोग होते हैं उनकी लैंग्वेज ओल्ड इंग्लिश ही रहती है, क्योंकि वो एकदम से फ्रेंच तो नहीं सीख लेंगे ना, एकदम से लैंग्वेज कोई सीख थोड़ी सकता है, इतने बड़े लोग, इतना ज़्यादा तादाद में लोग जो है फ्रेंच नहीं सीख सकते थे। तो अपर क्लास के लोग जो है फ्रेंच यूज़ करते थे और मिडिल क्लास के और लोअर क्लास के लोग जो थे ओल्ड इंग्लिश का ही यूज़ करते थे। तो इससे क्या हुआ कि ओल्ड इंग्लिश प्लस फ्रेंच, ये जो दो लैंग्वेजेस हैं ये दोनों आपस में कंबाइन हो गई और इनसे जो है मिडल इंग्लिश का जन्म हुआ। मिडल इंग्लिश जो है ऐसे बनी। तो जो Middle English period है उसको भी तीन भागों में डिवाइड किया गया है। जो पहला भाग है वो है Before Chaucer और एंग्लो नॉर्मन भी बोलते हैं इस पीरियड को, और जो सेकंड है वो है Age of chaucer, और, और जो थर्ड है वो है आफ्टर चौसर और बैरन एज भी इसको बोलते हैं। तो ये जो फर्स्ट है Before Chaucer और Anglo Norman पीरियड, इसमें जो फ्रेंच लैंग्वेज थी वो काफ़ी पॉपुलर लैंग्वेज रही और इंग्लैंड में वही लैंग्वेज ऑफिशियल लैंग्वेज बनी रही, ये मैंने आपको बता दिया। तो इस पूरे पीरियड में जो फ्रेंच लैंग्वेज थी वो इंग्लैंड की ऑफिशियल लैंग्वेज थी और जो फ्रेंच लैंग्वेज थी वो काफ़ी टाइम तक प्रेस्टीजियस लैंग्वेज बनी रही इंग्लैंड में। और इंग्लैंड में जो लिटरेचर था वो भी फ्रेंच लैंग्वेज में लिखा जा जा रहा था उस टाइम। जो प्रोमिनेंट लैंग्वेज थी वो फ्रेंच लैंग्वेज थी और उसका यूज़ भी किया जा रहा था। तो इस पीरियड में मैंने आपको बता दिया। और जो लिटरेचर था इनका, जो इन, जो नॉर्मन लोग थे, इनको नॉर्मन भी बोला जाता है, जो फ्रेंच के लोग थे, तो इन्होंने इंग्लैंड को जो लिटरेचर दिया वो ज़्यादातर लव, ब्रेवरी और रिलीजन वाला लिटरेचर दिया, जिसको हम जो है मैट्रिकल रोमांसेस भी बोल सकते हैं। तो इसके बाद क्या होता है कि फ्रेंच लैंग्वेज जो है इस पीरियड में तो अच्छी खासी फलती फूलती है, ये जो है इनकी ऑफिशियल लैंग्वेज बनी रहती है, लेकिन जो नेक्स्ट एज है, Age of chaucer, इसमें जो फ्रेंच लैंग्वेज है वो फिर से हट जाती है और यहाँ पर जो इंग्लिश है वो जो है ऑफिशियल लैंग्वेज बन जाती है इंग्लैंड की। तो अब हम देखेंगे कि ऐसा कैसे होता है। तो थर्टींथ सेंचुरी के एंड में जो है जो फ्रेंच लैंग्वेज होती है उसकी पकड़ जो है कम होने लगती है इंग्लैंड से, और ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट इंसिडेंट्स के कारण होता है। तो इन इंसिडेंट को मैं आपको बताती हूँ, हम इनको डिस्कस कर लेते हैं। तो जो फर्स्ट है वो है द हंड्रेड ईयर्स वॉर। तो ये जो वॉर थी ये थर्टीन थर्टी सेवन से लेकर के फोर्टीन फिफ्टी थ्री तक चली थी, मतलब 116 सालों तक ये वॉर चली थी और ये इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में चली थी over succession to the French throne, कि फ्रेंच थ्रोन के ऊपर जो है कौन राज करेगा, फ्रांस या फिर इंग्लैंड। तो इसके लिए ये जो वॉर थी ये बहुत लंबी वॉर चली थी और यही ये एक बहुत बड़ा कारण था कि जो फ्रेंच लैंग्वेज थी वो जो है फिर इंग्लैंड के लोगों के लिए जो है लैंग्वेज ऑफ एनिमी बन गई। और लैंग्वेज जो इंग्लैंड के लोग थे उन्होंने इवन ये नारा तक स्टार्ट कर दिया कि जो इंग्लैंड है उसके लिए जो है इंग्लिश ही है, इंग्लैंड फॉर द इंग्लिश। तो ये नारा उन्होंने स्टार्ट कर दिया। तो यहाँ से जो है जो फ्रेंच लैंग्वेज है उसकी जो पकड़ थी वो वीक होने लग जाती है इस कारण से। और जो सेकंड कारण था वो थी ब्लैक डेथ। ये जो ब्लैक डेथ थी, ये ब्लैक डेथ किसे कहा जाता है? जो प्लेग फैला था यूरोप में, जो कि यूरोप में आया था 1348 में। तो ये जो प्लेग फैला था ये इतना बुरा महामारी फैली थी कि वन थर्ड पॉपुलेशन जो यूरोप की थी वो ख़त्म हो गई थी, उसकी डेथ हो गई थी। अब जो पॉपुलेशन थी वो बहुत ज़्यादा कम हो गई थी और जो अमीर लोग थे उनके लिए जो काम करते थे, जो लेबर क्लास थी, जो वर्किंग क्लास थी, उसमें बहुत ज़्यादा कमी आ गई, क्योंकि लोग लोग ही मर गए ना, लोगों की संख्या जो है बहुत ज़्यादा कम हो गई। तो अब इसके कारण क्या हो जाता है कि इसके कारण इंक्रीज्ड हो जाती है economic importance of the labouring class. जो वर्किंग क्लास होती है उनकी इम्पोर्टेंस बढ़ जाती है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। मतलब जो उनकी जो डिमांड है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है मार्केट में और उनके जो प्राइजेज़ हैं वो भी हाई हो जाते हैं काम करने के लिए। तो इसके साथ साथ जो उनकी इम्पोर्टेंस बढ़ती है उसके साथ साथ importance of English language which they spoke, और जो लैंग्वेज में वो बात करते थे वो, वो भी बढ़ जाती है, उसकी इम्पोर्टेंस भी बढ़ जाती है इसके साथ साथ। और ऐसे जो इंग्लिश है वो जो है फिर से अडॉप्ट की जाती है इंग्लैंड के लोगों के द्वारा। तो ऐसे इंग्लिश को जो है, इंग्लिश इन्हीं कारणों के कारण जो है वापस इंग्लैंड में आती है। तो अब 1362 में English became the language of the law court. तो ये जो कोर्ट की लैंग्वेज जो है इंग्लिश फिर से 1362 में बन जाती है और जो फ्रेंच स्पीकिंग पीपल होते हैं वो बाइलिंगुअल बन जाते हैं, उनको भी फिर इंग्लिश सीखने पड़ती है। तो इस तरह से फिर क्योंकि उनको भी इंग्लिश सीखने पड़ती है तो वो भी बाइलिंगुअल बन जाते हैं। और इसके बाद फिफ्टींथ सेंचुरी में French became restricted as the language of culture and fashion. तो जो फ्रेंच लैंग्वेज है उसको जो है रिस्ट्रिक्टेड कर दिया जाता है इंग्लैंड में। तो जैसे कि मैंने जो दो एज थी उसमें फर्स्ट एज में फ्रेंच लैंग्वेज थी ऑफिशियल, सेकंड में जो थी इंग्लिश लैंग्वेज बन जाती है ऑफिशियल। और ये जो सेकंड एज होती है Age of chaucer, इसमें जो है इंग्लिश लिटरेचर में लिखना स्टार्ट भी कर दिया जाता है और ये जो मिडल इंग्लिश है इसका यूज़ होता है बहुत ज़्यादा इस पीरियड में, जो सेकंड पीरियड है, और बहुत ही अच्छा अच्छा लिटरेचर लिखा जाता है। और चौसर के कारण ही इस एज का जो नाम है, जॉफ्री चौसर के कारण ही Age of chaucer इस पीरियड का नाम पड़ा है, जो कि बहुत ही फेमस राइटर और पोइट थे जिनके बारे में हम अभी डिस्कस करेंगे। तो इसके बाद जो है आफ्टर चौसर, मतलब जो चौसर की डेथ हो जाती है तो वो जो पीरियड है इसको बैरन एज भी कहा गया है, जो कि 1400 से लेकर के 1500 तक रहता है। इसको बैरन इसलिए कहा गया है क्योंकि चौसर की जब डेथ हो गई थी तो ये जो बैरन पीरियड था, ये जो पीरियड था इसको बैरन इसीलिए कहा गया है क्योंकि कुछ भी न्यू नहीं लिखा गया इस पीरियड में। और जिन्होंने भी कुछ लिखने की ट्राई की, लिखने की कोशिश की इस थर्ड एज में, तो उन्होंने सिर्फ और सिर्फ चौसर की ही नकल की, चौसर को ही इमिटेट किया। तो इसीलिए कुछ भी नया नहीं लिखा गया इस पीरियड में, इसीलिए इसको बैरन एज पीरियड भी कहा जाता है। तो अब हम Middle English period के कुछ फेमस राइटर्स और उनके इंपॉर्टेंट वर्क्स देख लेते हैं। तो सबसे पहले जिनका नाम आता है वो है जॉफ्री चौसर। तो इनके नाम से तो एक पूरी एज है, Age of chaucer, जैसा कि मैंने आपको बताया, तो इनके बारे में हर कोई जानता है। इनको जो है father of English literature, father of English poetry और मॉर्निंग स्टार ऑफ रेनेसा जैसे टाइटल्स दिए गए हैं। तो ये जो थी बहुत ही महान हस्ती थी लिटरेचर में। और इनका जो मोस्ट फेमस वर्क था वो था द कैंटरबरी टेल्स, और इसको जो है हर कोई इंग्लिश लिटरेचर का स्टूडेंट जानता है। और जो सेकंड हमारे राइटर हैं वो है विलियम लैंगलैंड। इनका जो वर्क था वो था पायर्स प्लॉमैन, जो कि पेजेंट की सफरिंग के ऊपर था, मतलब जो किसान थे उनकी सफरिंग को बताता है। ये जो वर्क है ये बहुत ही फेमस वर्क है। और जो हमारे नेक्स्ट राइटर हैं वो है जॉन विक्लिफ, ये जो थे इन्होंने ट्रांसलेट किया था बाइबल को, ये बाइबल के ट्रांसलेटर थे। तो ये मैंने कुछ फेमस राइटर्स और उनके फेमस वर्क बताए हैं, ये आपको एग्ज़ाम में हेल्प करते हैं। जैसे अगर आप इनका एग्जाम्पल देते हैं तो आपको जो मार्क्स हैं वो काफ़ी अच्छे आते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो फ्रेंच लैंग्वेज है उसका जो कंट्रीब्यूशन है इंग्लिश लैंग्वेज में वो 29% है और ये बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था ओल्ड इंग्लिश और जो फ्रेंच लैंग्वेज है उसको मिला करके मिडल इंग्लिश लैंग्वेज बनी है। तो यहाँ पर मैंने जो प्रीवियस वीडियो थी उसमें बताया था कि ओल्ड इंग्लिश कैसे बनी थी, लैटिन, जर्मनिक लैंग्वेज और ग्रीक वगैरह लैंग्वेजेस को मिला करके। तो अब इनमें जो है फ्रेंच लैंग्वेज भी ऐड हो जाती है और मिडल इंग्लिश बन जाती है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो है Modern English Period को डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.